नमस्कार दोस्तों अभी मैं इस वक्त हो गया जिले का यह गाउं है गहलावर और आप देख पा रहे होंगे यह जो घाटी है दोस्तों आज मैं एक ऐसे इंसान का बात करने के लिए जा रहा हूं जिनके बारे में मैं कुछ भी बोलूँ कम होगा क्योंकि उन्होंने एक ऐसा काम करके दिखाया है जो अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है दोस्तों यह जो आप देख पा रहे हैं यह जो घाटी है इसी घाटी को उन्होंने 307 फिट लंबा मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं तीन सो साथ फिट लंबा और तीस फिट चावड़ा और पचीस फिट ऊचा दोस्तों उन्होंने इस पहार को काट डाला दोस्तों इस पहार को काट डाला क्या लगता है इसको काटने में कुछ समय लगा होगा नहीं 25 साल लगा 21 साल अपने आप में बहुत होता है दोस्तों लोग उस समय जब यह पहार को काट रहे थे लोगों ने क्या नहीं कहा लोगों ने तो कहा यहां तक कि यह मंजिया पगला गया है इसका दिमाग खराब हो गया है इस तरीके का वर्ड लोग इस्तेमाल करता था लेकिन दस्तरत मांजी जी ने बिना परवा किये हुए छेनी और हथोडी से अपना कंसिस्टेंसी के साथ पहाड को काटते रहे काटते रहे और फाइनली इस पहाड को काट करके रास्ता बना दिये और इसी रास्ते से हम लोग उजरते हैं राजगीर के लिए दोस्तो इसी रास्ते पे आज मेरी गाड़ी लगी हुई है सोची अपने आप में कितनी बड़ी बात है दोस्तो लेकिन जब उन्होंने पहाड को काट दिया तो फिर इनका नाम रखा गया परवत प्रूश दसरत मांजी सोचिए दोस्तो इन्होंने एक स्लोगन कहा था जब तक तोडेंगे नहीं जब तक छोडेंगे नहीं और यही व लोगों को मैं ही कहूंगा अपने जीवन में जो भी कुछ करें आप कंसिस्टेंसी के साथ करें लगातार करें और किसी भी काम में आप एसोच ले जब तक मैं करूंगा नहीं जब तक मैं रुकने वाला नहीं हूं और में लगा तार करूंगा यस और नो यस सर थैंक यू सो मच थैंक यू